अब आपको बताते कि दुनिया का सबसे बड़ा कारगो विवान कल हैडराबाद एरपोर्ट पे उत्रा है एरपस बेलूगा का इस्तमाल भारी भरकम उपकरणों को ले जाने के लिए किया जाता रहा है इवे मान इतना बड़ा है कि सभी की निगाहें इसी पर ठीकी रहती है ये है आस्मान में उड़ता हुआ जूबा वेल जैसी शकल और वेल जैसा ही विशाल ये है दुनिया का सबसे बड़ा कारगो विमान एरबस बेलूगा सोम्वार को आस्मान का ये बाहुबली हैदराबाद के राजीव गांधी इंटरनेशनल एरपोर्ट का महमान बना इस हवाई अजूबे को आस्मान में उड़ता देख आँखों पर यकीन करना मुश्किल हो जाता है शकल सूरत और आकार में ये दूसरे विमानों से बिलकुल अलग है इसका डिजाइन बेलूगा वेल से प्रेरित है और इसी वजह से इसका नाम भी एरबस बेलूगा रखा गया बेलूगा वेल का सिर भी दूसरे वेल के मुकाबले काफी उचा होता है इस विमान की छट भी दूसरे विमानों के मुकाबले काफी उची है खास बात यह है कि ये च्छत भी सामने की तरफ से खुल जाती है एरबस बैलूगा का इस्तेमाल विशाल कायू करणों को एक जगे से दूसरी जगे ले जाने में किया जाता है एरबस बैलूगा से पहले दुनिया का सबसे बड़ा कार्वो प्लेन का खिताब एंटोनोव दोसो पचीस को हासिल था लेकिन यूक्रेन पर रूस के हवाई हमले के दौरान एंटोनोव दोसो पचीस विमान नश्ट हो गया अब एरबस बैलूगा ही दुनिया का सबसे विशाल विमान बन गया हैदराबाद एरपोर्ट पर उतरने के बाद सभी की निगाहें एरबस बैलूगा पर ही टिकी है क्योंकि एवियेशन की दुनिया में ये आधुनिक तक्नीक की काम्याबी की मिसाल है Bureau Report, Good News Today